नमस्कार, स्वागत है आपका News Launcher पर। मैं हूं नीलू व्यास। आज सुबह से अगर आप कोई भी टीवी चैनल खोल लीजिए तो उस पर एक ही तस्वीर है और वो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तस्वीरें जो वाराणसी से आ रही हैं। आज उन्होंने वाराणसी में अपना नामांकन दाखिल किया है। नामांकन दाखिल करते करते उन्होंने गंगा आरती भी की है। तमाम उनके जो घटक दल हैं आज वो साथ में हैं। एक बड़े इवेंट के रूप में उसको पेश किया जा रहा है। लेकिन वाराणसी के साथ क्या मोदी जी ने जरूर इंफ्रास्ट्रक्चर बनवाया है, बहुत ज्यादा वहां पर विकास हुआ है, लेकिन जिन बातों पर गौर करना चाहिए क्या उन बातों पर गौर किया है? आज हम बात करना चाहते हैं बीएचयू की, जो इंडियन मेडिकल जो साइंसेस का जो इंस्टीट्यूट है वहां पर आईएमएस बीएचयू, मैं उसकी बात करना चाहती हूं क्योंकि वहां के एक डॉक्टर हैं professor om shankar, जो कि वहां के कार्डियोलॉजी डिपार्टमेंट के हेड हैं। वो पिछले चार दिनों से आमरण अनशन पर बैठे हुए हैं। इसके पहले भी वो आमरण अनशन उन्होंने किया था, उनको सस्पेंड कर दिया गया था। और उनका कसूर क्या है? वो लगातार भ्रष्टाचार की ओर लोगों का ध्यान दिलाने की कोशिश कर रहे हैं। उनका ये मानना है कि जो वहां पर मेडिकल सुपरिंटेंडेंट है, उन एक कमेटी बनी थी जिसको लेकर, जिसने कि ये हाईलाइट किया था कि किस तरीके से वहां पर भ्रष्टाचार पनप रहा है, लेकिन उनकी एक भी नहीं सुनी गई। आज जब मोदी जी वाराणसी में हैं तो आज professor om shankar हमारे साथ जुड़े हुए हैं। वो पिछले चार दिनों से उन्होंने कुछ खाया पिया नहीं है। वो चाहते हैं कि मोदी जी उनकी बातों को सुने और जिस तरीके की धांधलेबाजी, जिस तरीके का भ्रष्टाचार बीएचयू में हो रहा है, उसकी तरफ भी मोदी जी ध्यान ध्यान दे। लेकिन ऐसा होगा मोदी जी के कार्यक्रम के हिसाब से शायद वो अगले दो तीन दिन वाराणसी में रहेंगे, लेकिन क्या professor om shankar की मुलाकात मोदी जी से हो पाएगी, इसके बारे में तो अभी पता नहीं है। लेकिन professor om shankar इस समय हमारे साथ वाराणसी से जुड़ रहे हैं और जैसा मैंने कहा कि पिछले चार दिनों से वो आमरण अनशन पर है। dr. om shankar, आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आप सर, आप एक लंबे समय से एक लंबे समय से आपने बीएचयू के भ्रष्टाचार में जो लिप्त है पूरा सिस्टम, उसकी ओर आपने ध्यान आकर्षण करने की इसके पहले भी कोशिश की थी, आपको सस्पेंड कर दिया गया।
धन्यवाद मैम। धन्यवाद।
अब आपकी क्या डिमांड है? आज नरेंद्र मोदी वाराणसी में है, आप उनसे क्या चाहते हैं, क्या डिमांड्स है आपकी प्रधानमंत्री जी से?
अ, सबसे पहले मैम जो आ, मुझे सस्पेंड किया गया था, वो जो मेरा पहला आंदोलन था, वो भी आम लोगों के स्वास्थ्य के मौलिक अधिकार की लड़ाई थी। और उस समय जो मेरी मांगे थी, जो लगातार आ, आप अगर देखेंगे आ, लोग उतना फॉलो नहीं भी करते हैं, क्योंकि हम लोग एक टॉप टाउन सिटी में नहीं आंदोलन कर रहे थे, वो इसलिए बहुतों के अट्रैक्शन में वो नहीं भी गया। लेकिन पूरे देश में स्वास्थ्य के मौलिक अधिकार की क्रांति हम लोग पिछले पंद्रह सालों से कर रहे हैं मैम, डेढ़ दशक से भी ज्यादा समय से लगातार कर रहे हैं। और जब हमने ये आंदोलन शुरू किया था तो इस देश के कोई भी नेता स्वास्थ्य के मौलिक अधिकार की बात नहीं करते थे। स्वास्थ्य के मौलिक अधिकार तो छोड़ दीजिए, स्वास्थ्य पर कोई भी नेता भाषण नहीं देते थे। लगातार हम लोगों के पंद्रह साल का ये प्रयास है कि आज प्रधानमंत्री सहित जितने भी नेता इस देश में हैं, कोई भी ऐसे नहीं है जो स्वास्थ्य पर अपना कोई भी बात नहीं रखते हैं और स्वास्थ्य से संबंधित कोई भी राजनीति नहीं करते हैं। तो हम लोग के लिए एक बहुत बड़ी उपलब्धि है कि हम लोग अपने लगातार स्वास्थ्य के मौलिक अधिकार की लड़ाई से इस देश के राजनीतिज्ञों को, नीतिकारों को और जो अदर आम जनता है उनको स्वास्थ्य के महत्व को समझाने के लिए समझाने में काफी हद तक जो है वो सक्षम हुए हैं। तो पहले जो आंदोलन थे उसमें मेरा कहना था कि आपका जो चाहे केंद्र हो या राज्य हो, उनके कुल बजट का 10% हिस्सा जो है वो स्वास्थ्य के ऊपर और 10% हिस्सा शिक्षा के ऊपर जाना चाहिए। अगर आप सच में विश्वगुरु बनना चाहते हैं, अगर सच में आप वास्तविक विकास चाहते हैं और समग्र विकास चाहते हैं, कुछ लोगों का, कुछ पूंजीपतियों का विकास अगर चाहते हैं तो इसके इतर नीति कुछ रोड्स बना दे और तब उससे हो सकता है। तो स्वास्थ्य के मौलिक अधिकार के
नहीं, लेकिन मोदी जी डॉक्टर om shankar Modi ji ने तो कहा है कि उन्होंने बहुत काम किया है स्वास्थ्य के स्वास्थ्य के क्षेत्र में, उन्होंने बहुत सारा विकास किया है, इतना सारा इंफ्रास्ट्रक्चर वाराणसी में बनवा दिया है, तो आपको तो वो यही कहेंगे कि आप बेवजह आंदोलन कर रहे हैं, आंदोलन जीवी तक उन्होंने कह डाला है आंदोलनकारियों को, तो तो आप आपको कैसे लगता है कि आपकी बात सुनी जाएगी?
लेकिन
जी।
नहीं, वो वो आपने बहुत सही सवाल की है कि आ, मैं वही कह रहा हूँ कि आंदोलन जब हमने किए तो आंदोलन के बाद ऐसा नहीं है कि सरकार ने कुछ नहीं किया। मैं अगर ये कहूँगा तो वो बेईमानी होगी कि सरकार ने कुछ नहीं किया, लेकिन हम लोग के आंदोलन से सबसे पहली जो प्रमुख चीज जो हमारी सफलता थी कि वो सरकार और नेताओं के भाषणों में आया, नीतिकारों के नीति तक पहुंची और इवन की बजट में अब इनको कोविड के बाद खासकर उन्होंने ये माना कि मेरा जो वो आंदोलन था वो सही था और वन ऑफ द थ्री और फोर पिलर जो है वो हेल्थ होना चाहिए हमारे बजट का। लेकिन ये भाषणों तक ज्यादा सीमित रहा, कार्यान्वयन तक थोड़ा कार्यान्वयन में कम पहुंचा। जैसे आपको सबसे जो आप जो हाँ
इसलिए आप इस बात से मायूस है डॉक्टर डॉक्टर om shankar, आप इस बात से मायूस है कि मोदी जी ने ये सारे वादे सिर्फ भाषण तक ही सीमित रखे हैं, कुछ किया नहीं है।
कुछ किया है, कितना कम किया है वही मैं समझाना चाहता हूँ। जैसे इस देश की आबादी 140 करोड़ कहते हैं, जनगणना तो हुई नहीं, हम कह नहीं सकते कि 130 है या 40, लेकिन उसके लिए अगर आप 6000 और 7000, साढ़े छह हजार आपका जो मैक्सिमम एनुअल, जिसको कि आयुष्मान भारत, जो हमारे ही स्वास्थ्य के मौलिक अधिकार के बदले आपने एक काउंटर आपने आ, लाया था, जबकि हमारा कहना था कि चाहे कोई भी सरकारी अस्पताल, उसमें कोई भी व्यक्ति अगर इलाज के लिए जाए, अमीर हो गरीब हो, चाहे अंबानी हो चाहे गरीब का बेटा हो, जब इलाज के लिए जाए तो सबको फ्री का और क्वालिटी हेल्थ केयर मिले। तो उसके बदले आपने कार्ड के तौर पर एक योजना लाई जिसको आप आयुष्मान भारत कहते हैं। उस आयुष्मान भारत में आप ज्यादा से ज्यादा फंड 6 से 7 हजार करोड़ का दिए और आपकी आबादी एक सौ करोड़ की है। ये ऊंट के मुंह में जीरा का फोरन की तरह है। अगर आप देखें तो हमने कहा था कि आपको कुल बजट का 10% हिस्सा जो है वो स्वास्थ्य के ऊपर खर्च की जानी चाहिए। आपका कुल बजट है लगभग 50 लाख करोड़, यानी 5 लाख करोड़ की मैं बात कर रहा हूं, आप 5000 की बात कर रहे हैं, आप 5000 करोड़ की बात कर रहे हैं। सबसे पहले तो मैं मोदी जी से और विपक्ष से दोनों कहूंगा कि स्वास्थ्य के मौलिक अधिकार को आप अपने इस बहस में लाएं। दूसरी बात जो है, आप बनारस की बात करते हैं जिस पर कि हम लोग केंद्रित हैं और जिसके लिए कि आंदोलन कर रहे थे, तो उसमें सबसे पहले जो मेरी मांग थी कि बनारस में एक एम्स बनवाया जाए। 10 साल से मोदी जी प्रधानमंत्री हैं, आज तक बनारस को बीएचयू से बाहर एम्स की स्थापना जो है वो सिर्फ परिकल्पनाओं तक ही सीमित रह गई और कभी मोदी जी ने इनके ऊपर आ, कोई आ, कार्यान्वयन नहीं किया।
हम्म।
और एक प्रधानमंत्री जी जो देश के सबसे सशक्त व्यक्ति हैं, अगर वो एक अस्पताल नहीं बनवा सकते अपने क्षेत्र की जनता के लिए और कोई नया विश्वविद्यालय नहीं बना सकते, तो ये एक आ, इतने मजबूत होने के बाद भी उनकी असफलता मानी जाएगी। उसके बाद हमारे बहुत सारे प्रयासों के बाद
आप एक मिनट, एक मिनट dr. om shankar, आपके हिसाब से मोदी जी एक सफल सांसद वाराणसी के रूप में साबित हुए हैं या असफल? मैं बिल्कुल स्पष्ट शब्दों में जानना चाहती हूँ।
आ, इस दोनों के बीच में होता है पार्शियल सफल, आ, मतलब आंशिक रूप से वो सफल हैं और ज्यादातर रूप से असफल है, मैं ऐसा मानता हूं। और इसलिए मानता हूं कि उसकी वजह यह है कि उन्होंने AIIMS like institution Banaras Hindu university बनाया, जहां पर उसने उन्होंने कुछ बजट दिए, लेकिन वो बजट बहुत ही कम है और उस बजट से कब तक इस इस, इस बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के ऊपर जितना दबाव है उससे उन, उस उनकी जो आवश्यकता है उसकी पूर्ति नहीं हो सकती है। सबसे बड़ी बात जो है, तीन चीजें अगर आप बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में देखेंगे जो सबसे बड़ा रैम्पेंट है ये ये है कि जिस तरह से लोकतंत्र पूरे देश में खत्म हो रहा है, बनारस में भी, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में उसी तरह लोकतंत्र खत्म हो रहा है। यहाँ के जो कुलपति महोदय हैं वर्तमान में, वो एक डिक्टे, डिक्टेटर हैं या आप मान सकते हैं। तो कुलपति महोदय का काम होता है कि यहाँ के विश्वविद्यालय के कर्मचारी, शिक्षक, छात्र इनसे मिलें, वो किन्हीं किसी से नहीं मिलते। दूसरी बात क्या है कि उनका काम है कि जो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी या कोई भी विश्वविद्यालय है उनके एक्ट और इंस्टीट्यूट से अपना व्यवहार करें। बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के कुलपति महोदय आज तक उनकी जो बेसिक संरचना है चलाने के लिए जो डे टू डे उनका ढाई साल का लगभग तीन साल के कार्यक्रम होता कार्यकाल होता है, ढाई साल मतलब बीतने को है, एग्जीक्यूटिव काउंसिल होता है जहां पर कि रोजमर्रा की चीजों को नियम कायदे कानून और रखरखाव के लिए जरूरी होता है। इन्होंने प्रशा, इनकी अपनी प्रशासनिक अक्षमता के इनका दूसरा सबूत है कि वो आज तक यहाँ पर एग्जीक्यूटिव काउंसिल का गठन नहीं कर पाए। तीसरी बात क्या है कि ये गलत नियुक्तियां कर रहे हैं, ऐसे लोगों की नियुक्तियां कर रहे हैं जैसा कोई पद बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के एक्ट और इंस्टीट्यूट में है ही नहीं। चौथी बात, ये इस समय चुनाव चल रहा है, आदर्श आचार संहिता लागू है।
डॉक्टर om shankar, ऐसा तो होगा नहीं कि ये सारी बातें बीएचयू में हो रही हैं और मोदी जी इससे बिल्कुल बेखबर है, मोदी जी को इस बात की इस बात का पता ही नहीं होगा।
मैंने खुद पत्र लिखे हैं स्वास्थ्य स्वास्थ्य संबंधी जो समस्या मैं आ रहा हूं उस पर। पहले अब मैं विश्वविद्यालय की समस्या पर बता रहा हूं, फिर मैं हेल्थ के समस्या जो है उसके ऊपर आऊंगा। मोदी जी ने 1000 करोड़ दिए थे इंस्टीट्यूट ऑफ इमिनेंस के नाम पर और उसी का ये दुरुपयोग कर रहे कुलपति महोदय। पहले तो वो अक्षम व्यक्ति हैं, किसी से मिलते नहीं है। दूसरे, जो धन का उपयोग होना चाहिए वो ऐसे पद जो सृजन, उसके लिए भी नियम कायदे कानून होते हैं कि वो भी एग्जीक्यूटिव काउंसिल से पास होना चाहिए। वैसे वैसे पद बनाकर रोज सैकड़ों अधिकारी नियुक्त कर दिए जो कानूनन तौर पर गलत हैं और एडवाइजर और पता नहीं कौन कौन तरह के पोस्ट क्रिएट करते जो है ही नहीं बना। ये एक्ट और इंस्टीट्यूट के बगल मतलब फर्जी और गलत कह सकते हैं। तीसरा कि आप दो नियुक्तियां अभी हाल में किए हैं, जब चुनाव चल रहा है, चुनाव के समय आचार संहिता है, जब उस समय आप किसी की नियुक्ति नहीं कर सकते। उसके बाद इसके बैकग्राउंड में आपको बताना चाहूंगा कि यहाँ पेड़ों की कटाई चल रही है, जो महामना के पेड़ थे और को बेचा जा रहा है रोज काट काट के, यानी कि ग्रीन बीएचयू का जो कंसेप्ट था उसको डिस्ट्रॉय कर रहा है महामना के इस इंस्टीट्यूशन को जमीनों जमींदोज करने, रूट से खत्म करने की कोशिश की जा रही है। उसके बाद अब मैं अस्पताल पे आता हूँ। अस्पताल के चिकित्सा अधीक्षक है, चिकित्सा
क्या आपने इन सारे इश्यूज पर, आपने क्या इन सारे इश्यूज को लेकर एक बड़ा आंदोलन खड़ा किया था बीएचयू में, पेड़ की कटाई?
अब अभी अभी चल रहा अब अभी चल रहा है मैम, ये आंदोलन खत्म, ये जो आमरण अनशन है वो सब इंक्लूसिव उसमें है। ये आंदोलन जो अब वर्तमान में आमरण अनशन है वो उसका पार्ट और हिस्सा है वो। उसके बाद जो मैं बता रहा हूँ, अब मैं मेडिकल साइंस के ऊपर आता हूँ।
ओके।
यहाँ एक व्यक्ति जो है वो चिकित्सा अधीक्षक बने हैं, जो बैकग्राउंड में आपने कहा, लेकिन ये ब्लड बैंक के इंचार्ज थे 2016 में और उसी समय ये यहाँ के मेडिकल सुप्रिटेंडेंट भी थे। एक आदमी आधिकारिक तौर पर दो पदों पर नहीं रह सकते, फिर भी वो दो पद पे थे। और मेडिकल सुप्रिटेंडेंट जो जिसके ऊपर मैं
बातें हैं, आपने इन सारी बातों को क्या आपने मोदी जी को बताया, कोई पत्र लिखा? मोदी जी के सिस्टम में किसको ये बातें पता है कि बीएचयू में ऐसा ऐसा हो रहा है?
ऐसा कोई भी नहीं है जिनको पता नहीं है, क्योंकि मैं आधिकारिक तौर पर प्रधानमंत्री जी को ये पत्र लिखा है। आज नहीं, आज से डेढ़ दो साल पहले हमने राष्ट्रपति जी को पत्र लिखा है, हमने स्वास्थ्य मंत्री जी को पत्र लिखा, और जितने भी बार मोदी जी आए उससे पहले हर बार मैंने आ, मीडिया के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से इस मुद्दे को लगातार उठाया। यहाँ के लोगों तो बता ही रहा हूँ, लेकिन ये आ, जो आप ये अस्पताल में जो फैले भ्रष्टाचार है इसको थोड़ा समझना जरूरी होगा। जो व्यक्ति के बारे में मैं बता रहा हूँ कि प्रोफेसर के के गुप्ता जी, ये ब्लड बैंक के साढ़े छह सौ बोतल जो है IT के बच्चे ब्लड दिए थे और उनको इन्होंने कहीं बेच दिया। ये मसला उस समय उठाया गया जब तो इस पर जांच कमेटी बैठी और उन्होंने पाया कि मामला सत्य है, उस ब्लड का कोई रिकॉर्ड बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के इतिहास के रजिस्टरों में दर्ज नहीं है। दूसरा, ये मेडिसिन के प्रोफेसर हैं, ये ब्लड बैंक के स्व स्वघोषित इंचार्ज थे, इनके पास कोई अपॉइंटमेंट लेटर नहीं था कि आप कैसे इंचार्ज बन गए, यानी जबरन कब्जा, जैसे जमीन हथियाने वाला गुंडा होता है ना, उस तरह की गुंडागर्दी कर रहे थे। उसके बाद ये सब मसले जब उठे, कमेटी की रिपोर्ट आई तो इनको पहले तो एमएस से, वो कमेटी से पहले जब वो मुद्दा उठाया तो पहले एमएस से हटा दिए गए, फिर ब्लड बैंक के इंचार्ज से हटा दिए गए, लेकिन कोई भी अनुशासनात्मक कार्रवाई, दंडवात्मक कार्रवाई और यहाँ से रिमूव करने की कोई कार्रवाई नहीं की, यानी कि बीज वहीं रह गया, वो जो कल्प्रिट व्यक्ति है वो रह गया, उनको थोड़े दिन के लिए शैडो करके फिर से उनको एंट्री री एंट्री किया, फिर इमरजेंसी में इंचार्ज बने, वहां उन्होंने नर्सिंग स्टाफ को थप्पड़ मार दिया। फिर उसके बाद कोविड आ गए, उससे बड़ा जिम्मेदारी कोविड नोडल अफसर के, तो उसमें करोड़ों रुपया आए, फिर उनके खरीद में धांधली के आरोप इनके ऊपर आए, लोग मरीजों को ठीक से इलाज नहीं हुआ, तो वहां भी असफल हुए, तो और प्रमोट कर दिया गया कि फिर से इनको अब ऐसा करिए कि मेडिकल सुपरिटेंडेंट बना दिए। ये मैम आप पहली आ, पूरे इतिहास और ये सब किस्से कहानियों में आप पढ़ते होंगे, ये वास्तविकता है बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी का, वो उ, उस उनके संसदीय क्षेत्र का जो प्रधानमंत्री जी जो भ्रष्टाचार पर जीरो टॉलरेंस रखते हैं, जो चक्की पिसिंग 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 वाला जो है उस कंसेप्ट पर काम करते हैं, उनकी वास्तविक और आ, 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 नंगी सच्चाई है जो समझना पड़ेगा। उसके बाद इन्होंने क्या किया ये समझिए।
तो आपको क्या लग रहा है कि क्या प्रधानमंत्री, क्या बहुत सब सा, साफ शब्दों में पूछ रही हूँ आपसे, कोई लाग लपेट मत करिएगा, कि क्या आपको लगता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जानते हुए इन चीजों पर एक्शन नहीं लिया है?
जो पैसे मैं जानते हुए इसलिए कह सकता हूं कि पत्र मैंने खुद लिखा था, और मैं जानते हुए इसलिए कह सकता हूं कि जब भी वो आते हैं और जब मैं लिखता हूं तो इंटेलिजेंस उनको हर बार इन्फॉर्म करते हैं, और उसके ये इसलिए नहीं कहा सकता है कि प्रधानमंत्री जी के ये संज्ञान में नहीं है, लेकिन मुझे नहीं पता कि प्रधानमंत्री जी भी क्या मजबूर हैं, वो तो अपने आप को सबसे मजबूत प्रधानमंत्री बताते हैं, तो उनकी मजबूरी क्या है? ये कौन सी मजबूरी है कि ये जो दो भ्रष्ट व्यक्ति हैं वो आदमी बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी महामना के आदर्शों को रूट से मतलब खत्म कर रहे हैं।
और इसके पीछे क्या मजबूरी है, मोदी जी की क्या मजबूरी है, मुझे तो नहीं पता। प्रधानमंत्री जी उनको आ, क्यों उन पर कार्रवाई नहीं लेते हैं या उस वो किस तरह से अपने आप का बचाव कर लेते हैं या कौन सा व्यू अपना प्रेजेंट कर देते हैं, उनके पास वो कौन सा करिश्मा है, वो करिश्मा तो मैम मुझे नहीं पता कि ये दोनों जो अधिक व्यक्ति हैं वो यही नहीं मैम, ये जो अब मैं चिकित्सा अधीक्षक महोदय की अभी कुछ और कारगुजारी को बताता हूँ।
मोदी जी मोदी जी तो भ्रष्टाचार को जीरो टॉलरेंस की बात करते हैं कि मैं भ्रष्टाचार में बिल्कुल टॉलरेट नहीं करूंगा, ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, इस तरीके की बातें जब मोदी जी करते हैं तो फिर आज मैं कैसे ये बात मानूं कि वहां के भ्रष्टाचार पर मोदी जी ने अपनी आंखें बंद कर ली हैं? क्या उनको पता ही नहीं? और आपने खुद जब बोला कि चिट्ठी आपने भेजी, चिट्ठी लिखी गई है, इंटेलिजेंस के लोगों को ये बात पता है, और फिर भी अगर मोदी जी एक्शन नहीं ले रहे तो फिर क्या कहा जाएगा कि मोदी, मोदी सरकार क्या भ्रष्टाचार जो बीएचयू में हो रहा है वो उसी तरह से लिप्त है बीजेपी भी उसमें?
आ, आ, ये चीज के चूंकि सीधे मुझे सबूत नहीं है तो मैं सीधे तौर पर तो ये नहीं बताऊंगा, लेकिन मैं जो बता सकता हूँ वो ये बता सकता हूँ कि अगर उनको पहले नहीं मालूम था मेरे इन मुद्दों के बारे में, अभी लगातार दो दिन से वो यही हैं और आगे भी दो तीन दिन यहीं रहेंगे। इस पर, इस, इसमें इस दौरान मैं लगातार आमरण अनशन पे हूँ और ऐसे कोई भी माध्यम नहीं है मीडिया में जो पूरी की पूरी सच्चाई बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के चिकित्सा अधीक्षक और कुलपति महोदय के आम मीडिया में छपी ना हो। और उसके बाद अगर मोदी जी ये कहेंगे कि मुझे मालूम नहीं है, मैं यहाँ का सांसद हूँ, प्रधानमंत्री, और मेरा इंटेलिजेंस फेलियर अगर इतना है तो कोई भी विदेशी हमारे घर में कभी भी घुस जाएंगे। ऐसे में तो अगर अपने संसदीय क्षेत्र में इतनी सारे पुलिस इंटेलिजेंस लगाई हुई है जो ये जान सकता है कि मैं आंदोलन कर रहा हूँ, क्यों कर रहा हूँ, और वो मोदी जी तक नहीं बताए, ये तो मुझे लगता नहीं है। तो अब उन उनकी जिम्मेदारी क्या है और समाज में आ, क्या उनको स्थापित करना है, उ, उनको किन से डर है, वो तो सबसे उच्च पद पर हैं। और अगर कोई व्यक्ति गलत कर, कर रहे हैं और उनके संसदीय क्षेत्र में गलत करके उनको अपमानित करने का, उनको चुनाव हरवाने की कोशिश कर रहा है, तो मुझे लगता है कि इस व्यू से भी उन अपराधी और वो, वो जो संरक्षक अपराधी के जो हैं, ऐसे लोगों पर दंडात्मक कार्रवाई की जानी चाहिए। और चिकित्सा अधीक्षक महोदय यहाँ के सुपीरियर के आदेश नहीं मानते हैं, वैसे आदेश दे रहे हैं जो आदेश उनको देने का अधिकार ही नहीं है। माने अब मैं हृदय विभाग से जो असली समस्या है, जो मरीजों को बेड नहीं मिल रहा है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट
तो लेकिन आज इसके om shankar, इसके लिए आज जिम्मेदार कौन है? बीएचयू के कुलपति या आप मोदी जी को उसके लिए जिम्मेदार समझेंगे? क्योंकि मोदी जी को आपने कई चीजें की है।
मैं हाँ, पहले तो मैं कुलपति को ही जिम्मेदार बताऊंगा, क्योंकि कुलपति जी यहाँ पर सीधे तौर पर एडमिनिस्ट्रेशन उनके अधीन है। मोदी जी भी अगर कोई काम करने को कहेंगे तो आखिर कुलपति जी को ही कोई काम करना होगा। वो काम के लिए असली जिम्मेदार जो है वो कुलपति महोदय हैं। और कुलपति महोदय ना सिर्फ भ्रष्टाचार को संरक्षण दे रहे हैं, बल्कि जिस तरह से पूरे देश में लोकतंत्र खत्म हो रहा है, उस तरह से वो बीएचयू के एक्ट और इंस्टीट्यूट की धज्जियां उड़ा दी है। उसी तरह से वो बीएचयू के एक्ट जो महामना की बगिया है उसको बेचने का ऐसे एक निजी कंपनी को जांच दे दिया है जो पीओसीटी नाम की कंपनी है जांच केंद्र, ऐसी जांच केंद्र जो फायदे में चल रही थी और वो गलत रिपोर्ट्स दे रहे हैं। उससे पहले क्वालिटी रिपोर्ट्स आया करती थी जिसको रिलाय मतलब अब हमें खुद ही पता नहीं होता कि इस रिपोर्ट पे मैं कितना विश्वास करूं। वो भी सिंगल टेंडर से दिया गया, वो टेंडरिंग प्रोसेस में बिल्कुल गड़बड़ी है और वो भी कुलपति महोदय के कौन कितने करीब है ये मुझे नहीं पता कि उनको क्यों और कैसे मिला। और यहाँ पर जो पैसे दिए उसमें आप इमेजिन कर सकते हैं कि जहाँ पत्थर लगा हो उसके ऊपर कोई मार्बल लगाता है, आपने सुना है कहीं? ये बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी धन के दुरुपयोग, सरकारी धन का दुरुपयोग ऐसे यहाँ के अधिकारियों द्वारा कर किया जा रहा है कि नीचे पत्थर लगा हुआ है और पैसे के व्यक्तिगत लाभ के लिए उस पर मार्बल लगाया गया, जबकि ये धन मरीजों की सुविधाएं बढ़ाने के लिए आई थी। उनको कम इलाज, कम पैसे में इलाज और उनको पहले खाना मिला करता था, अब वो खाना नहीं मिलता मिलता यहाँ पर। अब वो जो इलाज के लिए दवाएं मिलती थी, अगर आपको भी जाएंगे तो वो इलाज के लिए दवाएं नहीं मिल रही, यानी सुविधाएं बढ़ने के बदले घट गई है जबकि पैसे बढ़े हैं। और ये सब इसलिए हुआ कि भ्रष्टाचार और लीकेज जो है वो सिस्टम में बढ़ा है और उसके सीधे सीधे दोषी जो है ये चिकित्सा अधीक्षक महोदय हैं और इनका साठगांठ है वीसी साहब का। इसलिए तीन साल के कार्यकाल जो मैक्सिमम कार्यकाल है वो खत्म होने के बाद भी लगातार मेरे दो ढाई दो ढाई साल से आवाज उठाने के बाद भी लगभग पैंतीस हजार लोगों को बेड रहते हुए बेड नहीं मिलने की आवाज उठाने के बाद भी लगभग हजारों लोगों की लगभग हजारों लोगों की लगभग हजारों लोगों की जान ही चली गई उसकी वजह से।
योगी जी को बताया?
मेरे लगातार प्रश्न करने के बाद भी बेड खाली रहते हुए बेड नहीं मिल रहा है और उस बेड को ताला लगा कर रखा।
एक मिनट डॉक्टर om shankar, आपने योगी जी को बताया, मुख्यमंत्री को अवगत कराया इन बातों से?
आ, योगी जी को मैं इसलिए नहीं कराया क्योंकि ये केंद्रीय विश्वविद्यालय है और इसमें योगी जी की भूमिका नहीं है और अगर हम कुछ कहेंगे भी तो वो चाह कर भी हमारी मदद नहीं कर पाएंगे। हमने केंद्रीय मंत्री, स्वास्थ्य मंत्री, हमने जो प्रधानमंत्री जी स्वयं उनको लिखा है, हमने राष्ट्रपति जी को लिखा है और जो कि हमारे विजिटर होते हैं जो सबसे हाईएस्ट अथॉरिटी बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के लीगल भी है। हमने बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी की जो उधर फाइल देना, फाइल जरा देना वहां पे रखी होगी। मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ रिपोर्ट्स जो आपको देखना चाहिए और हमें लगता है कि इसमें ब्लड बैंक में किस तरह से इनके भ्रष्टाचार के आ, आ, जो आ, सत्यापित ये आ, मामला है जिनको कि उसके बाद भी इन पर कोई कार्रवाई कुलपति महोदय जरा नहीं की गई। ये देखिए मैम, ये मैं दिखाना चाहता हूँ, ये मैं दिखाना चाहता हूँ, रिकॉर्ड लाना चाहता हूँ कि ये ब्लड बैंक में भ्रष्टाचार के उनके विरुद्ध कमेटी की रिपोर्ट है और ये कमेटी का फाइनल निर्णय है जो कि उसमें जिनमें उनको इस इस व्यक्ति को अपराधी बताया गया था, उसके बाद भी ये व्यक्ति जो है मेडिकल सुपरिटेंडेंट बने रहे।
हाँ।
उसके बाद मैं दूसरा आदेश दिखाना चाहता हूं जो कि मैं मार्च महीने में भी आंदोलन करने वाला था। उस आंदोलन के बाद जो है यहाँ के निदेशक जो है, इसको आप देखिए, ये निदेशक महोदय का और डीन महोदय का साइन और सिग्नेचर है। ये ये कमेटी के बैक रिकमेंडेशन थे जिसमें कहा गया था कि कार्डियक कार्डियोलॉजी को नए बिल्डिंग में संपूर्ण चौथा तल्ला और आधा पांचवा तल्ला दिया जाए, क्योंकि पेशेंट का लोड जो है तीस गुने बढ़ गया है। कम से कम इसके बेड दो गुने तो ज्यादा बढ़ ही जाने चाहिए। अगर आप देखें मैम, पोस्ट कोविड वैक्सीनेशन काल में जो आप देखें, ये वैक्सीन भी जो है पहले से सवालों के घेरे में रहा है, उसकी वजह से हृदय रोगियों की संख्या बढ़ी है, लोगों की चलते फिरते मौतें हो रही है, हर तीसरा व्यक्ति आज हृदय की बीमारियों की वजह से मौत के शिकार हो रहे हैं। ऐसे कंडीशन में आपके हर अस्पताल का तीसरा बेड जो है वो कार्डियक बेड होना चाहिए। इसीलिए मैंने आज से छह महीने पहले जब मोदी जी आए थे तो मैंने ये मुद्दा, मुद्दा उस समय भी अखबारों में उठाया था कि इस देश में आज कार्डियक पेशेंट के इलाज के लिए इमरजेंसी हॉस्पिटल के स्थापना की ऑल अक्रॉस द कंट्री आवश्यकता है। कम से कम 50 डेडिकेटेड सेंटर युद्ध स्तर पर आप अगले पांच साल में बनवाइए, क्योंकि ये कोविड महामारी की तरह आगे आपके सामने खड़ी होने वाली है उसके वैक्सीनेशन के बाद इस देश में, और वो कम से कम 250 बेड के होना चाहिए जिसमें मॉडर्न इक्विपमेंट्स और मॉडर्न सुविधाएं उपलब्ध हो और इक्वल बेटर इक्विप्ड हो। लेकिन आज तक उसका एक बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में भी हो जो बना नहीं।
हाँ, डॉक्टर ओमशंकर, मुझे आपकी पूरी सारी बातें समझ में आ गई। आपके पास कागज है, जांच कमेटी की रिपोर्ट है, सब कुछ है, लेकिन कुलपति बीएचयू के जो है वो उन्होंने आपकी एक भी सुनी नहीं है क्योंकि वो खुद ही भ्रष्टाचार में लिप्त है। अब मुझे ये बताइए कि मोदी जी अगले दो तीन दिन से, दो तीन दिन अब यहाँ पर है, क्या आप उनको मिलने की कोशिश करेंगे? क्या आपने उनको कोई चिट्ठी लिखी है कि भाई ऐसे ऐसे हम आमरण अनशन कर रहे हैं और अब आप से मिलना चाह रहे हैं? आपको लग रहा है कि आपको अनुमति दी जाएगी? आपने तो उनको इतने सालों से उनको आप चिट्ठी लिख रहे हो, लेकिन अभी तक तो कोई अनुमति मिली नहीं, ना आपको मिलने की कोशिश की गई, ना आपको बुलाया गया। तो अब वाराणसी में मोदी जी हैं, इस वजह से आपको उम्मीद है कि मोदी जी आपसे मिलेंगे?
जितने अब पिछले पंद्रह सालों से, दस सालों से जब भी मोदी जी हैं, दस सालों से जब भी वो आए, मैंने मिलने के लिए उस समय कई बार प्रयत्न किए, रिटर्न एप्लीकेशन दी, लेकिन वो सबसे मिलते थे, मुझसे नहीं मिलते थे। शायद स्वास्थ्य के मौलिक अधिकार और एम्स और जो भी आम जनता से मिला से जुड़ा हुआ मुद्दा, शिक्षा के मौलिक अधिकार, ये सब मांगे मैं उठा रहा था। हमें लगता है कि वो ये जो विकास मॉडल है, इनका विकास मॉडल टोटली डिफरेंट विकास मॉडल है। ये क्रोनिक कैपिटलिस्टिक विकास मॉडल है जो कुछ आदमियों के विकास तक सीमित है, जबकि मेरा विकास मॉडल स्वास्थ्य और शिक्षा के मौलिक अधिकार जो समग्र विकास का मॉडल है, यानी कि ये समाज में इक्वालिटी पैदा करेगा और उनका जो मॉडल है वो समाज में इनइक्वालिटी पैदा करेगा। तो ये वर्टिकल समाज चाहते हैं और मैं हॉरिजॉन्टल समाज चाहता हूं। तो ये जो विचारों की जो ये क्रॉस रोड है,
वाराणसी की एक बहुत बड़ी आइडेंटिटी है बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी। आज बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के जो हालात आपने दर्शाए हैं, आपको लगता है कि मोदी जी वाकई में अपनी कंस्टिट्यूएंसी की देखभाल ठीक से कर रहे हैं? बहुत सब शब्दों में, साफ शब्दों में, और आखिरी सवाल आपसे।
आ, मैं इस आ, अगर मैं उस बिंदु पर कहूं तो यहाँ यहाँ पर आईटी के छात्रों द्वारा बीजेपी के लोगों द्वारा ही बदसलूकी की गई और उस पर उन्होंने कुछ नहीं किया, तो मैं समझूंगा नंबर वन ये उनका फेलियर है। दूसरा, मैंने लगातार पत्र लिखे स्वास्थ्य के मौलिक अधिकार के लिए, ना तो वो उन पर कोई काम किया, ना ही यहाँ पर एम्स के लिए काम किया। इसका मतलब है कि एक सांसद के रूप में वो यहाँ भी विफल रहे। तीसरा, जो अभी जो चल रहा है भ्रष्टाचार, जो मैंने बताया चिकित्सा अधीक्षक और वीसी का जो नेक्सस है और जो उस बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी को रूट से खत्म करने की कोशिश कर रहा है, उनका निजीकरण करना चाह रहा है और, और महामना के आदर्शों को को ध्वस्त कर उस पर माला माल्यार्पण करके उनको हमेशा के लिए जमींदोज कर देना चाहते हैं।
चलिए आप आप अपने आंदोलन पर रहिए, अपना ध्यान भी रखिए। आप 4 दिन से आपने कुछ खाया पिया नहीं है, कोशिश करिए, हो सकता है आपकी मुलाकात हो जाए। सिर्फ दुआ कर सकते हैं कि जो बीएचयू का जो पूरा सिस्टम है वो ठीक-ठाक रहे और जिन खामियों को आपने उजागर किया है, आप सिस्टम में रहकर इस चीज को उजागर कर रहे हैं, ये बहुत हिम्मत की बात है। तो आप बने रहिएगा, तटस्थ रहिए अपने इस पूरे।
मैं चाहता हूँ, मैं आप आपके आप आपके ही माध्यम से मैं अपील करना चाहता हूँ कि प्रधानमंत्री जी अगर आप सुन रहे हैं तो आप हमारे 50 गज बगल से निकले थे और आपने हम इसी विश्वविद्यालय के गेट पर मालवीय जी को माला चढ़ाया है। कम से कम एक बार 5 मिनट आपके माध्यम से मैं कह रहा हूं कि आके बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में घूम जाएं और इन अधिकारियों के लोग उनसे नहीं पूछें, क्योंकि जो आदमी अपराधी है उनसे आप पूछेंगे कि आप अपराधी हैं तो वो नहीं बताएंगे। इनके आम जनों से पूछिए कि क्या वो अपराधी हैं या ईमानदार हैं, उन पर क्या कार्रवाई होनी चाहिए। अगर आप सच में चाहते हैं कि आपको आम जनता आपको अगले चुनाव में सच में चुने तो इन लोगों के विरुद्ध काम करें। और जो आपका एक सबसे पहले प्रधानमंत्री के नहीं, अभी मैं सांसद से बात कर रहा हूं, सांसद के रूप में आपको चुने और आपको जनता आपके ऊपर विश्वास करे कि हाँ आपने इस बार भी कुछ किया है और अगली बार आप कुछ करेंगे, ये विश्वास कायम करने की कोशिश करें। क्योंकि ये आमरण अनशन में अगर मेरी जान जाती है तो मुझे नहीं लगता है इस देश की जनता या ये समाज कभी आपको माफ करेगा।
चलिए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया doctor Om Shankar, thank you so much for joining. Thank you.
धन्यवाद मैम।